नमस्कार दोस्तों, मैं ललित सिंह, आपका फिटनेस कोच, आपके सामने हाजिर हूँ अपने एक नई वीडियो लेकर। दोस्तों, आज का जो मेरा टॉपिक है फाइव एनिमीज ऑफ हेल्थ। दोस्तों, आप सब लोग जानते हैं, जो लोग मुझे शुरू से फॉलो कर रहे हैं, मेरा एक ही पर्पज़ है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक फिटनेस के बारे में सही जानकारी पहुंचाना, और ये तभी पॉसिबल है जब आप इन वीडियोस को ज़्यादा से लोगों तक शेयर करेंगे, ताकि सारे लोग ये जान सकें कि हमें एक्सटर्नल फिटनेस से ज़्यादा इंटरनल फिटनेस पे ध्यान देना ज़रूरी है। अगर आप इंटरनली फिट हो गए तो एक्सटर्नली फिट तो आप हो ही जाएंगे। तो ये ध्यान रखना है कि आज मैं आपको बताने वाला हूँ फाइव एनिमीज़ ऑफ हेल्थ, और जान के आपको हैरानी होगी, इन एनिमीज़ को खुद हमने अपने घर में खुद ही जगह दी हुई है, अपने किचन में। ठीक है, तो आप देखने, आज मैं आपसे पांच एनिमीज़ के बारे में डिस्कस करूंगा जो आपके किचन में डेरा जमाए बैठे हैं, और आप अगर लॉन्ग टर्म फिटनेस के बारे में सीरियस हैं तो आपको इन पांचों एनिमीज़ को आज ही अपने किचन से बाहर करना होगा। सबसे पहला एनिमी है आपका सॉल्ट, यानी कि नमक। आपको ध्यान रखना है, दुनिया में दो तरह की चीज़ें हैं, एक चीज़ वो है जो इंसान ने बनाई है और एक चीज़ वो है जो भगवान ने बनाई है। तो आपको क्या करना है, जो इंसान की बनाई हुई चीज़ है उसका इस्तेमाल करना है मिनिमाइज़, और जो चीज़ बनाई है भगवान ने उसको करना है मैक्सिमाइज। आप सभी जानते हैं कि नमक हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और नमक से ही किसी भी खाने में स्वाद आता है। तो ध्यान ये रखें कि आपको क्या करना है, सिर्फ इसका ऑल्टरनेट पे ध्यान देना है। ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है, जब नमक हम इस्तेमाल करते हैं, आज पूरे इंडिया के अंदर जितनी भी हार्ट प्रॉब्लम्स हैं, या बॉडी का एसिडिक हो जाना या ब्लड का एसिडिक हो जाना जो उससे भी खतरनाक है, ये सिर्फ किसी वजह से ओवर एक्सेस, यानी कि ज़्यादा नमक लेने की वजह से। तो आपको क्या करना है, नमक को करना है बंद, और इसकी जगह क्या करना है, भगवान की बनाई हुई चीज़, यानी कि इसका ऑप्शन क्या है, या तो आप सेंधा नमक यूज़ करें, या काला नमक यूज़ करें, या हिमालयन पिंक सॉल्ट। ये तीन ऑप्शन मैंने आपको बता दिए। इनमें जो भी आपके लिए कन्वीनियंट हो वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जो आपका इंसान का बनाया हुआ नमक है, यानी कि टेबल सॉल्ट, समुद्री नमक जिसे हम कहते हैं, तो इसमें सिर्फ आपको तीन मिनरल मिलते हैं, सोडियम, क्लोराइड एंड आयोडीन। वहीं जो सेंधा नमक है, जो कि कुदरती रूप से भगवान ने बनाया है, इसमें आपके 94 माइक्रो न्यूट्रिएंट आपकी बॉडी को मिलते हैं। तो खुद सोचिए कि आपको तीन आपके लिए इंपॉर्टेंट है या 94 माइक्रो न्यूट्रिएंट आपके प्रॉब्लम है। अगर आप सिर्फ घर का नमक बदल दें तो आप पूरे घर को अपने हार्ट प्रॉब्लम से बचा सकते हैं। सोचिए कितना इंपॉर्टेंट है ये। तो आज ही इस दुश्मन को अपने घर से बाहर निकाल दें। अब आते हैं दूसरा नंबर टू, वो है आपका शुगर, यानी कि चीनी। दोस्तों, शुगर किससे बनती है? गन्ने से। और गुड़ किससे बनता है? वो भी गन्ने से। तो फ़र्क कहाँ पर है? गुड़ को तो हम बहुत हेल्दी बताते हैं, वहीं चीनी को हम हार्मफुल बताते हैं। फ़र्क आता है उनकी प्रोसेसिंग में। कोई भी चीज़ जितनी प्रोसेस होने लगती है, जितनी वो रिफाइन होने लगती है, उतनी ज़्यादा वो हार्मफुल हो जाती है।
शुगर बनाने में जिन केमिकल का इस्तेमाल करता है, और ज़ाहिर सी बात है जितना आप शुगर का इस्तेमाल करते हैं और शुगर सबसे देर में बॉडी के अंदर डाइजेस्ट होती है और आपकी बॉडी का जो एसिडिक लेवल है उसको बढ़ाती है। और आज की डेट में सबसे ज़्यादा इंसान के अनफिट होने का कारण है बॉडी का एसिडिक हो जाना। तो आपको क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा जो एल्कलाइन चीज़ें हैं वो इस्तेमाल करनी है। तो शुगर अगर आप बंद करेंगे तो इसका ऑप्शन क्या है, इसका सबसे हेल्दी ऑप्शन मैंने आपको पहले बता दिया, वो है गुड़। दूसरा ऑप्शन है इसका, वो है मिश्री। तीसरा ऑप्शन है आपका खांड। ये तीन हेल्दी ऑप्शन है जिनको आप किसी भी चीज़ को, जो भी आप चीज़ों को मीठा करने के लिए आप चीनी का इस्तेमाल करते हैं, आप गुड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं, मिश्री का इस्तेमाल कर सकते हैं, खांड का इस्तेमाल कर सकते हैं। मिश्री ध्यान रखिएगा, हमेशा वो जो क्रिस्टल वाली है वो यूज़ नहीं करनी है, आपको यूज़ करनी है धागे वाली मिश्री। और इसकी पहचान ही यही है कि बिना धागे के ये मिश्री बनती ही नहीं है। तो आपको ध्यान रखना है कि शुगर जब आप, आप आज ही इस दुश्मन को घर से बाहर निकाल दें तो इन तीनों का इस्तेमाल करें। तीसरा आपका आता है प्रेशर कुकर। इस पर मैं पहले भी कई बार बोल चुका हूँ। अब आप सोचेंगे प्रेशर कुकर आपके लिए इतना हार्मफुल क्यों है? दोस्तों इसमें दो तरीके हैं। एक तो प्रेशर कुकर का मेटल, जिस मेटल से बना है, दूसरा इसमें खाना बनाने का जो मैकेनिज्म है। देखिए वैसे तो प्रेशर कुकर में हम कई सारी चीज़ें बनाते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा हम क्या इसमें बनाते हैं, दाल। मैंने कई बार देखा है जो लोग वीगन डाइट को फॉलो करते हैं, वेजिटेरियन है और बॉडी बिल्डिंग करते हैं, वो कहते हैं सर मैं दाल खाता हूँ लेकिन मेरी बॉडी में उतना फ़र्क नहीं आता। अब होता क्या है, वो दाल बना किसमें रहे हैं, प्रेशर कुकर में। जब इससे उनको फ़ायदा नहीं मिलता, क्योंकि सिर्फ एक्सरसाइज काफ़ी नहीं है आपको फिट रखने के लिए, बॉडी को बिल्ड करने के लिए, आपको न्यूट्रिशन भी उतना ही चाहिए। तो फिर जब इससे उनको फ़ायदा नहीं होता तो इस रीज़न को उसको कवर करने के बजाय, उसको जान के उसको दूर करने के बजाय वो कहाँ चले जाते हैं, आर्टिफिशियल सप्लीमेंट्स पे। ये सबसे बड़ा कारण है लोगों का सप्लीमेंट्स की तरफ डाइवर्ट होने का। तो दाल जब हम बनाते हैं प्रेशर कुकर में या कोई भी चीज़, तो इसके जो 94% जो न्यूट्रिएंट है वो वेस्ट हो जाते हैं। अब इसमें दो तरीके हैं। एक तो जो प्रेशर कुकर है वो आपका किससे बना है, एल्यूमिनियम से। और एल्यूमिनियम खाना बनाने के लिए और खाने के लिए सबसे हार्मफुल आपका मेटल है। दूसरा उसका मैकेनिज्म, उसमें खाना कैसे बनता है, नीचे आग का प्रेशर, ऊपर ऊपर दबाव, जो गैस का प्रेशर है, उससे वो क्या होता है, जो दाल के या जो भी उसमें खाना पक रहा है उसके जो मॉलिक्यूल है वो फट जाते हैं। कहने का मतलब ये है कि प्रेशर कुकर में दाल पकती नहीं है, दाल गलती है, तो जिससे उसके जो न्यूट्रिशन है वो 94% वेस्ट हो जाते हैं। तो कई लोग मुझसे आके कह-, कहते हैं सर मैं तो दाल इस्तेमाल करता हूँ, इतनी दाल इस्तेमाल करता हूँ, लेकिन बॉडी में वो फ़र्क नहीं दिखता जो मैंने एक्सपेक्ट किया। तो दोस्तों वो प्रोटीन मिलेगा कहाँ से, वो तो सर आपने डिस्ट्रॉय कर दिया कुकर में बना के। अब प्रेशर कुकर जब आप घर से बाहर करेंगे तो इसके सामने हेल्दी ऑप्शन क्या है, सबसे पहला ऑप्शन आता है आपका कांसा। कांसे के बर्तन इस्तेमाल करिए। कांसे के बर्तन में जब कोई खाना बनता है तो उसमें जो 97% जो न्यूट्रिशन है वो सेफ रहते हैं, 3% इसमें भी वेस्ट होते हैं। दूसरा ऑप्शन क्या आता है आपका, पीतल।
इसमें 94 परसेंट जो न्यूट्रिशन है वो बने रहते हैं, 6 परसेंट आपके वेस्ट होते हैं। जो कांसा होता है, कई लोग कंफ्यूज हो रहे होंगे कांसा वो किसका, आपका जो तांबा है यानी कि कॉपर प्लस जिंक, इन दोनों को मिला के जो धातु बनती है उसको कांसा बोलते हैं। तो कांसे के बर्तन लाइए पीतल। और दोस्तों पुराने ज़माने में लोग मिट्टी के बर्तन इस्तेमाल करते थे। मिट्टी के बर्तन आपको जान के हैरानी नहीं होगी, सौ प्रतिशत जो न्यूट्रिशन होते हैं वो बने रहते हैं, यानी कि जितना न्यूट्रिशन कच्ची फॉर्म में है उतना ही न्यूट्रिशन पकी फॉर्म में रहेगा अगर वो मिट्टी के बर्तन में बना हुआ है। तो ये ध्यान रखना है आपको। और इसके अलावा और आगे जाएंगे तो जैसे लोहे के बर्तन हैं, उसको अलावा स्टेनलेस स्टील, स्टील, यानी कि जितना आप आगे बढ़ते चले जाएंगे उसकी जो न्यूट्रिशन वैल्यू है वो घटती चली जाएगी। तो आपको कोशिश करनी है कि पहले दो ऑप्शन में आप इसको यूज़ करें, तो इससे क्या होगा, आपको ज़्यादा से ज़्यादा जो न्यूट्रिशन है खाना बनाने का, खाने से मिलने वाला जो न्यूट्रिशन है वो आपकी बॉडी को मिलेगा। दोस्तों ध्यान रखें, जो भी मैं आज आपको ये चीज़ें बता रहा हूँ, अभी दो एनिमीज़ मैं आपको और बताऊँगा इसमें, तो इनको बहुत सीरियसली आपको आज ही, क्योंकि आपको अगर खाने की बात करें तो आपको खाने को नमकीन बनाना है, इससे फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए कि वो टेबल सॉल्ट से हो रहा है कि रॉक सॉल्ट से हो रहा है, या मीठा बनाना है तो इससे फ़र्क नहीं हो शुगर से हो रहा है, गुड़ से हो रहा है या मिश्री से हो रहा है। इसके अलावा चौथा वो है रिफाइंड ऑयल। दोस्तों किसी भी शब्द में जो रिफाइंड लग जाता है वो उतना ज़्यादा हार्मफुल होता है, चाहे वो कोई भी चीज़ हो। ऑयल, अब ऑयल के बाद रिफाइंड ऑयल, फिर डबल रिफाइंड, यानी डबल रिफाइंड और ख़तरनाक, ट्रिपल रिफाइंड और ख़तरनाक। लेकिन हम लोगों के मन में सवाल होता है जितना रिफाइंड हो रहा है उतना हेल्दी हो रहा है, जबकि उल्टा है। जितनी मैंने बताया था हार्ट में ब्लॉकेज या हार्ट प्रॉब्लम्स या बॉडी का एसिडिक हो जाना, ये सारा रिफाइंड ऑयल की ही then है। तो आपको क्या करना है, इस एनिमी को आज ही घर से बाहर निकाल दें। इसके इसके बदले क्या लाएं, सरसों का तेल इस्तेमाल करें, यानी कि शुद्ध तेल, तिल का तेल इस्तेमाल करें, सनफ्लावर ऑयल इस्तेमाल करें, यानी जो भी शुद्ध बीजों का जो तेल निकलता है शुद्ध, उस तेल को आप इस्तेमाल करें। उसमें आपका गुड फैट्स भी होता है, विटामिन ई, बहुत सारे इसमें न्यूट्रिशन होते हैं। रिफाइंड ऑयल को आज ही बंद कर दें, क्योंकि इसको रिफाइन करने में जिन केमिकल्स का इस्तेमाल होता है वो आपकी बॉडी को लॉन्ग टर्म में किसी लायक नहीं छोड़ने वाले। तो आज ही इस एनिमी को घर से बाहर निकाल दें। और पांचवा वो आपका मैदा। अगेन वही चीज़ आ गई, क्योंकि गेहूं को रिफाइन करते करते मैदे तक पहुंचते हैं हम लोग, तो मैदा इतना बारीक और महीन होता है, इससे आपके लार्ज इंटेस्टाइन की वॉट लगने ही लगने वाली है। तो आपको ध्यान रखना है कि मैदा किसी भी फॉर्म में आप इस्तेमाल ना करें। अगर आप मैदे का इस्तेमाल नहीं करेंगे, इसके बदले जो इतने भी मोटा अनाज होता है जैसे रागी, ज्वार, बाजरा, गेहूँ, इनका इस्तेमाल करें ज़्यादा से ज़्यादा। तो इनमें क्या होता है, ढेर सारा फाइबर भी होता है जो आपके डाइजेशन को हेल्दी बनाता है। और ध्यान रखें, डाइजेशन जिस भी इंसान का जितना हेल्दी होता है वो फिटनेस को उतना ज़्यादा अपना इंप्रूव करता चला जाता है। तो दोस्तों आज मैंने आपके पांच एनिमी बनाए, होपफुली आप इन्हें पांच एनिमी को बहुत अच्छे से समझा होगा। और लास्ट में आपसे एक अपील करना चाहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक, अपने फ्रेंड सर्कल, अपने वार्म सर्कल, अपने रिलेटिव, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इन वीडियोज़ को शेयर करें ताकि फिटनेस के बारे में लोगों को बिल्कुल सही जानकारी मिल सके। तो दोस्तों आज की वीडियो को मैं यहीं एंड करता हूँ। बहुत जल्द मैं मिलता हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ। नमस्कार।